हाई दोस्तों कैसे हो आप लोग आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे दोस्तों टेम्पिल्स और बेंगोल की इस जन्नी में मैंने आपको बंगाल के बहुत से मंदिरों की यात्रा कराई है और उसे आप लोगों ने काफी प्यार दिया आज उसी ट्रेम्पिल्स और बेंगोल की जन्नी को कंटीनू करते हुए मैं आज आपको बेलूर मठ के और लेकर चलता हूँ बेलूर मठ भारत के पस्चिम बंगाल के भूगली नदी के पस्चिम तड़ परिस्तित है इसे रामकिश्न मठ या रामकिश्न मिशन का हेट क्वाटर भी कहते है इस मठ भवनों की वास्तु में आपको हिंदू, सिक, इसाई की समिक्षन देखने को मिलेगा जो की धर्मों क एकता के प्रतीक है, दोस्तों बेलूर मठ पे आप कैसे आ सकते हूँ, यहाँ पे आने के पैस तरीके क्या है, साथ में इस मंदिर के टाइमिंग वगेरा भी क्या है, और दोस्तों यहाँ पे भुग परसाथ की विववस्ता है, ऐसे बहुत सारी मर्दुकोन चानकारी है, ज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करते हुए, चैनल को सस्क्राइब करते और एक प्यारा सा कमेंट करना ना भूले, तो चलिए दोस्तों इसी कैसाथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं, हाँ दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आपको आपका अपना यूटिब चैनल मनोचला ब्लॉक्स में तहीं दिल से स्टार्ट करता हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट किया जाए, चैनल करते हैं, दोस्तों हमारी सफर की सुर्वात हमने दखनेश्वर से किया है, ये दखनेश्वर मेट्र इस्टिशन है, आ आलाबा आप बस या लोकल ट्रेंड से भी यहां पहुंच सकते हो, दखनेश्वर पहुंचने के बाद आपको फेरी घाट के तरफ जाना होगा, दोस्तों ये जो आप ब्लू कलर का शेड देख रहे है या दखनेश्वर स्काइवाक है, आप स्काइवाक के द्वारा या स्क स्काइवाक के निचे से ले जाऊंगा, क्योंकि स्काइवाक के उपर में थोड़ा भीर रहता है, जिसके कारण हमें फेरी घाट तर पहुंचने में टाइम लग जाएगा, दोस्तों अगर आपको स्काइवाक के अंदर का नजारा देखना है, तो आप मेरे टेंपल्स में दखिनेश्वर्ण काली मंदिर के वीडियो को देख सकते हूँ, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दिया हूँ, दोस्तों ये रहा, मां दखिनेश्वर्ण काली मंदिर का प्रभेश द्वार, ठेक मंदिर के प्रभेश द्वार के बगल से ये जो रास्ता गया है, इसी रास्ते से आपको आगे चलते हुए फेरी घाट में दोगा, जहां से हमें, फेरी देकर गंगा के उस पार बेलूर जाना होगा, और फिर वहां से बेलूर दोस्तों, ये जो सामने वाले रास्ते से आप चब आओगे तो ये रहा फेरी का टिकट काउंटर, चलिए पहले टिकट कटाता हूँ, उसके पार यहां से बेलूर तक के लिए क्या फ्रेयर बड़ा उसे भी बताऊंगा, दोस्तों, यहां से बेलूर तक के लिए फेरी का चार्ज 11 रुपय लगता है, चलिए अब फ इस वीडियो में आगे और भी बहुत कुछ है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो में आखरी तक बने रहें, और वीडियो को देखते हुए उसे लाइक, और अगर चैनल पर पहली बार आए है, तो इस चैनल को सर्सक्राइब करते हुए, बेल आइकन क क्लिक करके यह वीडियो आपको कैसा लगा, एक प्यार सा कमेंट जरूर करें, अभी आप जो यह सामने मंदिर देख रहे हैं, यह है यहां का राजबारी, दोस्तो गंगा के किनारे बना यह राजबारी वाकई में काफी सुंदर है, अगर आप लोगों को इसकी बारे में ज दिया हो, आप चाहो तो इसे भी एक बार डेख सकते हो, बातों बातों में हम बेलूर मट के सामने पहुँच गये, पता ही नहीं चला, चलिए दोस्तों, फेरी घार से बाहर आप से मिलता हूं, तब तक आप इस खुबसरत नजारे का मजा ले, फेरी घार से निकल कर आपको इसी रास्ते से आगे जाना होगा, तो चलिए बेलूर मट के गेट की ओरूँच दोस्तों, टाइमिंग की बात की जाये तो, अगस्त से सक्टेम्बर, सुभा, साड़े 6 बजे से, तीन के साड़े 11 बजे, और फिर साम को 4 बजे से, रात के 9 खुला रहता है, वहीं अक्टूबर से मास तक सुभा साड़े 6 बजे से, दिन के साड़े 11 बजे तक और फिर साम को 4 बजे से साड़े 8 बजे तक खुला रहता है, बेलूर मट में दरसनीय अस्तल इस लिश्ट के द्वारा आप देख सकते हो, साथ में इस मैप के द्वारा इसे बारे में भी जान सकते हो, इससे आपको बेलूर मट घुपने में काफी असानी होगी, तो चलिए अब आपको बेलूर मट की याद्रा कराता हो, मेंगेट से आप जब आगे की यावर आते हो, तो ठीक आपके बाई तरफ अवित्मा कन्वेशन सेंटर है, चलिए अब आगे की यावर बढ़ते हैं, इसी रास्ते से आप जब सामने की यावर आएंगे, ये सार्दानंद भवन देखने को मिलेगा, उसी रास्ते से आप जब आगे की यावर आते हो, तो आपके बाई तरफ रामकिश्मर म्यूजियम भी देख सकते हैं, यहाँ पर मुबाईल कैमरा अलाव नहीं है, इसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया, चलिए आपको बाहर से जीतना हो सके दिखाता हो, म्यूजियम देख कर आप जब आगे की और आगे तो आपके ठीक बाई तरफ पानी पीने की व्यवस्ता है, और उसी के बगल में जूते चपल रखने का भी एक काउंटर है, यहाँ पर आप अपने जूते चपल रख सकते हैं, जिसका कोई सुल्क नहीं है, जूते चपल काउंटर के बगल में यहाँ से आप कितावे वगेरा भी करीच सकते हैं, यह रहा बेलूर मट का में मंदिर, स्री रामकिश्न मंदिर, मंदिर की बनावत को आप देख सकते हो, इस मंदिर की वास्तू में हिंदू, इस्राइट तथा इस्लामिक तत्थो का सम्मिक्षन है, जो धर्मों की एक्ता का प्रतिक है, इसी लिए इस मंदिर को देखनी के लिए विविन धर्मों के लोग यहां रोजाना एकटा होते हैं, के लिएर वास्तू में हाऊ सकता हैं, या मंदिर स्वामी बर्मानंद मंदिर है या मंदिर स्वीमा शार्दा देवी मंदिर है दोस्तों यहां पर जगे जगे इस तरह की स्क्रिन लगाई गई है जिस पर आप साम के समय होने वाले आरती को देख सकते हो जब तक आप आरती देख रहे हैं चलिए जान लेते हैं यहां पर भोग परशाद की क्या वेवस्ता है दोस्तों भोग परशाद की बात की चाहिते सुभा साड़े दज बचे के अंदर आपको ओपीस काउंटर में कुपन कलेक कर लेना होगा और भोग परशाद का कोई चार्ज नहीं लगता आप अपनी इच्छा अनुशार शेबा के दौर पर कुछ पैसे दान कर सकते हैं आसर करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो में जो जानकारी थी आप उससे संतुष्ट हो अगर आपको मेरा ये काम ज़रा से भी पसंद आया है तो आपको पता है आपको क्या करना है प्रेस वीडियो को लाइक करते हुए चैनल के नाम के पगल में ये जो ब्लैक कलर का सस्काइब बटन है उससे धबाते साथ साथ बेल आइक़न को प्लेट करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिटिशन आप सबसे पहले पहुँचे इसके साथ एक प्यारा सा कमेंट करना की मात बुलिए इसे के साथ इस वीडियो को मैं यहाँ पे समाप गता हूँ अच्छा दोस्ते बहुत चल्ड मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अलविजाब जय है